जय हिंद दोस्तों, आज पंद्रह जनवरी है और पंद्रह जनवरी को हम लोग sena diwash के रूप में मनाते हैं। भारत भा, हमारे भारत के जाबाज साथियों एवं पूर्व सैनिकों को और उनके परिवारों को sena diwash की हार्दिक शुभकामनाएं। देश की सुरक्षा में हमारे वीर वीरांगनाओं का शौर्य एवं समर्पण हर देशवासियों को प्रेरित करता है। परिस्थितियाँ कितनी भी विकट हो, हमारे पराक्रमियों के हौसले कभी डिगते नहीं हैं। और देश की सुरक्षा हो, प्राकृतिक आपदा हो या मानव संकट, और देशवासियों की सहायता के लिए अटूट प्रतिबद्धता सराहनीय है। माँ भारत माँ भारती के वीरों सपूतों का पूरे देश को गर्व है। पर सेवा परमो धर्म को के भाव के साथ मातृभूमि के लिए मातृभूमि के लिए सर्व न्यौछावर करने के लिए हरदम तैयार रहने वाले हमारे रणबांकुरे को कोटि कोटि नमन एवं चरण स्पर्श करते हैं हम। आज दोस्तों आप लोगों को हम बता दे रहे हैं sena diwash के बारे में भी कुछ कुछ तिथियां जो आप लोगों को याद होनी चाहिए या हर एग्जामों में पूछे जाते हैं। उसके बारे में के एम करियप्पा जो पहले हमारे सेना के कमान संभाली, तो उनके बारे में हम बता रहे हैं। और सबसे आज पहली बार ऐसा हो रहा है कि हमारे देश की राजधानी दिल्ली में यह परेड न होकर अन्य राज्यों में हो रहा है। तो दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक सब्सक्राइब कर देना दोस्तों, क्योंकि बहुत ही मेहनत से वीडियो बनता है। आप लोगों को बताना है दोस्तों sena diwash के बारे में, जो आप लोग जी के जी एस एवं करंट अफेयर्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। हर वर्ष पंद्रह जनवरी को भारतीय सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन वीर सैनिकों सेना मेडल से और वीरता पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। इस बार भारतीय सेना आज अपना पचहत्तरवां स्थापना दिवस मना रही है। आज ही के दिन आज़ादी के पहली बार भारतीय सेना के हाथों में कमान आई थी दोस्तों। पंद्रह जनवरी के ही दिन field marshal K M Cariappa के के एम करियप्पा ने जनरल फ्रा, फ्रांसिस बुचर के कमान कमान ली थी। जो बुचर थे फ्रांसीसी, उनके हाथों में कमान पहले थी, उनके हाथों से ये अपना हाथ संभाल लिए और उस पद पर ये स्थापित हो गए। आपको बता दें कि उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता प्राप्ति के करने के बावजूद पंद्रह पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ उनचास तक भारत के कोई भारतीय प्रमुख नहीं था। के एम करियप्पा के भारतीय थल सेना के शीर्ष कमांडर का पद संभालने के उपलक्ष्य में पंद्रह जनवरी को sena दिवस के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों, इस तरह फ्रांसिस बुचर ब्रिटिश का अंतिम कमांडर इन चीफ थे। इसके बाद के एम करियप्पा भारतीय आर्मी के पहले कमांडर इन चीफ बने। तो sena दिवस, यदि sena दिवस यानी सेना के शौर्य वीरता एवं उनकी शहादत को सलाम करने का दिन है आज पंद्रह जनवरी को। दोस्तों, इस वर्ष भारतीय sena दिवस की परेड में ये, ये कहाँ पर हो रही है? ये बेंगलुरु में हो रही है। आयोजन इसका बेंगलुरु में किया जा रहा है और इसका आयोजन देश के विभिन्न फील्ड कमान में किया जाएगा। तो जहाँ जहाँ इसका प्रमुख है और जहाँ जहाँ बटालियन है वहाँ पर इसका आज आयोजन होगा दोस्तों। तो सेना ऐसी पहली बार हो रहा है कि भारतीय sena दिवस की परेड में राष्ट्रीय राजधानी के बाहर हो रहा है। पहले जितना बार हुआ है पच मतलब चौहत्तर बार, तो वहाँ पर दिल्ली में ही आयोजन किया गया है। पहली बार ऐसा हो रहा है तो बेंगलुरु में इसका आयोजन हो रहा है। तो भारतीय सेना दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेना है और हमें गर्व होना चाहिए अपने उन सैनिक वीर सैनिकों पर जो देश की सेवा के लिए अपना जीवन समर्पण कर देते हैं। भारतीय सेना का आदर्श वाक्य स्वयं से पहले सेवा। हम नहीं हैं, हमारे से पहले देश है, पहले हमको सेवा करना है। ये है भारतीय सेना का राष्ट्रीय वाक्य। तो और आप लोगों को इस मिशन का भारत इस मिशन का राष्ट्रीय सुरक्षा और राष्ट्रीय राष्ट्रीय एकता सुनिश्चित करने और बाहरी आक्रमणों से बचाने का और आंतरिक खतरों से देश की रक्षा करना होता है। आपको बता दें कि अठारह सौ निन्यानवे में कर्नाटक के कुर्ग में जन्मे K M Cariappa, marshal K M Cariappa महज बीस वर्ष की उम्र में ब्रिटिश इंडिया आर्मी में शामिल हुए थे। उस समय पहले ब्रिटिश के नाम से जाना जाता था, उसके बाद ये चेंज हो गया दोस्तों। तो इसलिए आप लोगों को उन सभी माओं को कोटि कोटि चरण स्पर्श करते हैं जो अपने वीर सपूतों को जन्म देकर देश के लिए समर्पण कर दिया है। और ठीक है भाई दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।